इन्वेस्टर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Share Market में। बात करेंगे श्री रेणुका शुगर के बारे में। देखिए, यहाँ पर थोड़े से कंसेप्ट भी आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि मार्केट में काम कैसे होता है। स्पेशली ये वीडियो उनके लिए होगी जो अभी न्यूबी हैं, जो नए नए मार्केट में आए हैं और उन्हें लगता है कि हर स्टॉक भागता ही भागता है। तो यहाँ पर उसके बारे में बात करेंगे। पिछले पाँच दिन की बात करें तो श्री रेणुका शुगर ने हमें तकरीबन एक परसेंट के रिटर्न दिए हैं। वन मंथ में हमें वन ट्वेंटी एट परसेंट के रिटर्न देखने के लिए मिले हैं। और बात करें अगर एक साल की तो यहाँ पर टू नाइन्टी परसेंट के रिटर्न देखने के लिए मिले हैं। मैक्स चार्ट यहाँ पर रेड में था लेकिन अभी ग्रीन में हुआ है जब से ये यहाँ पर बूस्ट देखने के लिए मिला। अब यहाँ पर चीज़ समझने वाली है कि ये बूस्ट जो मिला है आपको देखने के लिए, ये क्यों मिला है। यहाँ पर गवर्नमेंट ने कहा था कि हम इथेनॉल की प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करने वाले हैं और इथेनॉल बनाती है जितने भी शुगर स्टॉक हैं। तो यहाँ पर एक न्यूज़ आई और न्यूज़ का सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसने उठाया? रिटेल इन्वेस्टर नहीं उठाया। न्यूज़ का फ़ायदा उठाता है हमेशा जो स्विंग ट्रेडिंग करता है। उन्होंने एनालाइज करा और अपना चार्ट देखा, न्यूज़ देखी, उसके अकॉर्डिंग वो यहाँ पर स्टॉक में घुस गए। स्टॉक में लगातार अपर सर्किट देखने के लिए मिले। उन्होंने यहाँ पर अपने पैसे को डबल ट्रिपल करा और वो वहाँ से बाहर आ गए। फंसा कौन? Retail investor. फंसने का इन द सेंस कि देखिए ये स्टॉक बुरा नहीं है और इथेनॉल की जो अभी प्रोडक्शन यहाँ पर आपको लोअर सर्किट देखने के लिए मिल रहा है नो डाउट, लेकिन इन्वेस्टर की बात करें तो आपने यहाँ पर इन्वेस्ट किया था कि 2023 में 24 में कंपनी आपको अच्छे रिटर्न देगी, क्योंकि उस टाइम तक इथेनॉल की प्रोडक्शन शुरू हो, हो तो चुकी है, जो पेट्रोल में भी मिलनी शुरू हो जाएगी, जिसकी वजह से इनकी डिमांड इंक्रीज़ होगी। तो डिमांड एकदम से तो अभी इंक्रीज़ नहीं होगी। गवर्नमेंट ने ये तो नहीं बोला कि हम कल से शुरू कर देंगे। वैसे भी गवर्नमेंट का काम है तो टाइम तो लगेगा ही लगेगा, दो से तीन साल लगेंगे। अभी इन्होंने अपने प्लांट इंक्रीज़ करे हैं। मैंने पहले भी न्यूज़ कवर करी थी कि रेणुका शुगर ने अपनी जो इथेनॉल की कैपेसिटी है उसे इंक्रीज़ कर दिया है। I think nine hundred something से लेके फोर्टीन फोर्टीन हंड्रेड समथिंग तक ये अपनी पर लीटर कैपेसिटी को इंक्रीज़ कर दिया है, डबल कर दिया है इन्होंने, क्योंकि इन्हें भी पता है कि आने वाले टाइम में इस चीज़ का आपको प्रॉफिट देखने के लिए मिलेगा। अगर आप इसकी बैलेंस शीट देखोगे ना तो अभी आपको कुछ नहीं देखने के लिए मिलेगा। धीरे धीरे वो चीज़ें आपको इनकी बैलेंस शीट में भी देखने के लिए मिलेंगी। यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा लेके चलें तो आपको थोड़ा सा और आइडिया हो जाएगा। ये देखिए, Shree Renuka sugar became the most valued sugar corporation up three hundred twenty six percent in three month. आपके पैसे को तीन गुना कर दिया है इसने पिछले तीन मंथ में। तो कंपनी के अभी एथेनॉल सिर्फ बनाना शुरू करा है। ये सिर्फ एक न्यूज़ थी, न्यूज़ का जो इम्पैक्ट अच्छा पड़ा जिसकी वजह से हमें यहाँ पर अच्छे रिटर्न देखने के लिए मिले। अगर आप यहाँ पर एक इन्वेस्टर हैं, अगर आप ये सोच के आए थे कि मुझे यहाँ पर स्टॉक में तीन से चार साल तक रहना है, तो नो डाउट आपको यहाँ पर बिल्कुल भी सेल ऑफ करने की जरूरत नहीं है। आप इसे होल्ड कर सकते हैं, अच्छा स्टॉक है और आपको अच्छे रिटर्न देगा ही देगा। इनफैक्ट अगर ये लोअर सर्किट थोड़े दिन और चलता है और ये स्टॉक नीचे आता है ज़्यादा, अगर अराउंड थर्टी के पास आता है या फिर आप बोल सकते हैं ट्वेंटी फाइव थर्टी के पास आता है, तो आप यहाँ पर एक अच्छा अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हैं और ये आपको डिस्काउंट प्राइस पे मिलेगा। लेकिन इन्वेस्ट तभी करना है अगर आप ये सोच रहे हो कि मैंने दो से तीन साल तक इसे होल्ड करना है, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझनी चाहिए। यहाँ पर बहुत सी ट्रेडिंग होती है और अब मैं ये भी नहीं कह रहा कि ट्रेडिंग कीजिए। देखिए ट्रेडिंग में नाइन्टी परसेंट लोग लॉस ही खाते हैं।
और टेन में से भी फाइव परसेंट लोग झूठ बोल रहे होते हैं। तो बहुत कम लोग हैं जो ट्रेडिंग करके पैसा कमाते हैं रियलिटी में, ठीक है। तो ट्रेडिंग की एडवाइस कभी नहीं दी जाएगी, ना ही आप कभी ट्रेडिंग के चक्कर में फंसेगा। अगर आप इन्वेस्टर हैं, अगर आप न्यू भी हैं तो बिल्कुल भी नहीं। उसके बाद अगर यहाँ पर हम थोड़ा सा और नीचे आते हैं तो आप रेवेन्यू देख सकते हैं कि कंपनी का रेवेन्यू काफ़ी ज़्यादा कम हुआ है। उसके पीछे रीज़न ये है कि जो शुगर है, शुगर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा एक रिस्ट्रिक्शंस रही हैं, इनको काफ़ी ज़्यादा टैक्स पे करना पड़ता है और इनकी शुगर ज़्यादातर गवर्नमेंट खरीदती है तो वो अपने हिसाब से रेट लगाते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा इन्हें प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से इन्हें अच्छा रेवेन्यू नहीं बनता और शुगर स्टॉक्स में अभी तेज़ी देखने के लिए मिल रही है। जैसे कि अगर आप यहाँ पर देखें दिसंबर 2020 से लेकर मार्च 2020 तक गिरावट हुई है। यहाँ पर अब आपको धीरे धीरे ये चार्ट ऊपर जाते हुए देखने के लिए मिलेंगे एथेनॉल की वजह से। मेन है एथेनॉल, उसमें शुगर स्टॉक में जितने भी हैं आपको ज़बरदस्त रिटर्न देखने के लिए मिले इसी वजह से। अभी बहुत से लोग हैं जो पैनिक हो गए, जिन्होंने हाई पर खरीदा है, अब उसे सेल करने की कोशिश करेंगे हमने हाई पे खरीदा है, हमें सेल कर देना चाहिए, तो बिल्कुल भी ऐसी गलती मत कीजिएगा, ये चीज़ समझ कर रखिएगा। यहाँ पर प्रमोटर होल्डिंग की बात करें श्री रेणुका की, तो सिक्सटी टू परसेंट की होल्डिंग है और ये होल्डिंग इंक्रीज हुई है, फर्स्ट पॉजिटिव साइन है। और जो इनके शेयर प्लेज हैं वो छूटे हैं, मतलब कंपनी भी अब अच्छे काम कर रही है, कंपनी भी अपने प्लेज शेयर को छुड़वा रही है और अपनी होल्डिंग इंक्रीज कर रही है। देखिए कभी भी अगर कोई भी प्रमोटर अपनी होल्डिंग इंक्रीज करता है ना किसी भी कंपनी में, मतलब कि वो अपने शेयर खुद खरीद रहा है क्योंकि उसे पता है कि कंपनी में कुछ अच्छी चीज़ें होने वाली हैं और उसे अपनी कंपनी पे ज़्यादा ट्रस्ट है, तो ये चीज़ आपको समझनी चाहिए। उसके बाद बात करते हैं पब्लिक की, तो सेवनटीन परसेंट की होल्डिंग है, नाइनटीन परसेंट की होल्डिंग डीआई के पास है। अगर आप चाहें तो इन्हें अपनी वॉच लिस्ट पे रखें, जितना जितनी आपको गिरावट देखने के लिए मिलेगी। अगर आपको यहाँ पर अच्छा प्रॉफिट हो रहा है तो आप चाहे यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, नो डाउट। लेकिन अगर आपके न्यू बाइंग के बारे में सोच रहे हैं तब थोड़ा सा वेट कीजिए, जरूर बाई कीजिए, आपको अच्छे रिटर्न देगा ही देगा। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।